अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं मेरे प्यारे, मेरे भाई, मेरे दोस्त? मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो video अरबी भाषा पे पार्ट नाइन होने वाला है, ठीक है? और इस video में मैं आपको बताऊंगा अरबी मिला के कैसे बोला जाता है और लास्ट में कुछ अरबी का वर्ड बताऊंगा कि अरबी में क्या कहते हैं और हिंदी में इसे क्या कहते हैं, कौन सा वर्ड को अरबी में कहते हैं और हिंदी में अरबी के वर्ड को क्या कहते हैं, ठीक है? और इस video में मिलाकर मैं आपको बताऊंगा, जैसे कि अगर आपको अपने दोस्त के रूम पे जाना है तो अरबी में किस तरह से बात करके अपने दोस्त के रूम पे आप जा सकते हैं अपने कपिल से पूछ करके, ठीक है। और दूसरा है, अगर आपका तबीयत ख़राब होता है तो आप किस तरह से अपने कपिल से कह के हॉस्पिटल जा सकते हैं और मेडिकल जा सकते हैं, दवा किस तरह से आप ले के लेने के लिए जा सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो अपने कपिल से किस तरह से पैसे मांगेंगे और कोई सामान अगर ख़रीदना है आपको तो किस तरह से अपने कपिल को बोल करके आप पैसे लेकर के सामान खरीद सकते हैं, ठीक है। तो इस video में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूँ। तो चलो video को शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, ताकि जब भी हम video अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है। तो चलो video को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ अरबी वर्ड लिख के रखा हूँ ताकि मुझे याद रहे और आपको मैं फटाफट बता सकूँ। इससे क्या होगा, video अच्छी बनेगी और आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाएंगे और हम समझा पाएंगे, ठीक है। चलो video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हिंदी में, अगर आपको अपने दोस्त के रूम पे जाना है तो अरबी में किस तरह से आप बात करेंगे, अपने कपिल से पूछ करके अपने दोस्त के रूम पे जा सकते हैं, ठीक है। आप बोलेंगे बाबा। देखो बाबा मतलब होता है पिताजी। अगर आपके कपिल का उम्र ज़्यादा है तो आप उसको बाबा बोल सकते हैं, रिस्पेक्ट दे के बात कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको बाबा नहीं बोलना है तो आप मुदीर बोल सकते हैं, ठीक है। मुदीर मतलब होता है सेठ और और बॉस होता है, ठीक है। इस तरह से आप मुदीर कह के अपनी बात को रख सकते हैं, ठीक है। तो क्या कहेंगे, क्या करके, क्या बोल के जाएंगे आप? आप बोलेंगे बाबा अनारो सदीक गुरफा, बाबा अनारो सदीक गुरफा। आना मतलब मैं, रोह मतलब जाना, सदीक मतलब दोस्त, गुरफा मतलब रूम, ठीक है। बाबा अनारो सदीक गुरफा। फिर आपका कपिल आपको क्या कहेगा, तैफ इंता रोह। तैफ मतलब होता है ठीक है, इंता रोह मतलब जाओ, तुम जाओ, ठीक है। फिर आपका कपिल क्या बोलेगा, इंता मिता जी।
यानी तुम कब आओगे। अगर आपको रात में आना है तो आप उसको बोलोगे बाबा अना इजी बिल्लेल सा इतनास, यानी मैं रात को आऊँगा, रात को बारह बजे, ठीक है। बिल्लेल मतलब होता है रात, सा इतनास मतलब होता है बारह बजे, ठीक है। अगर आपको सुबह में आना रहेगा तो आप उसको क्या बोलेंगे? बाबा अना इजी बुकरा सुबह सात तमानिया, यानी मैं कल आऊँगा सुबह में, सुबह आठ बजे, ठीक है। इस तरह से आप बोल सकते हैं। सात तमानिया मतलब होता है आठ बजे, बुकरा मतलब होता है कल, सुबह मतलब होता है सुबेरे, सुबह बोलते हैं हम लोग सुबह, तो ये लोग सुबह बोलते हैं, सुबह मतलब सुबेरे होता है, ठीक है। तो आप इस तरह से बात करके आ सकते हैं। और बाबा अनारो सदीक गुरफा, इस तरह से बोल करके आप जा सकते हैं, ठीक है। अब दूसरा टॉपिक है, अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप अपने कफील से किस तरह से पैसे मांग सकते हैं, ठीक है। आप क्या बोलोगे? बाबा अना मा इंदिक फुलूस, बाबा अना मा इंदिक फुलूस, मेरे पास पैसे नहीं हैं। इंता जिब मिया रियाल फुलूस, इंता जिब मिया रियाल फुलूस, मेरे पास पैसे नहीं है, तुम मेरे को सौ रियाल दो। इंता यानी मेरे पास पैसे नहीं है, तुम मेरे को सौ रुपये दो। अना मा इंदिक फुलूस जिब मिया रियाल फुलूस, इस तरह से आप अपने कफील से पैसे मांग सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई सामान लेना है, जैसे कोई भी चीज़ नया लेना है, ठीक है, कोई भी चीज़ लेना होगा, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आपको मोबाइल का। अगर आपको नया मोबाइल लेना है तो अपने कफील से किस तरह से पैसे मांग सकते हैं। आप बोलेंगे अपने कफील से, बाबा अना इबगा जदीद जवाल, बाबा अना अबगा जदीद जवाल। देखो अबगा कहो चाहे इबगा कहो, बात एक ही होता है, ठीक है। बाबा अना अबगा जदीद जवाल, ठीक है। जिब इंता फुलूस, बाबा अना इबगा जदीद जवाल जिब इंता फुलूस। तो वो आपको बोलेगा कम इबगा फुलूस, ठीक है, वो आपको बोलेगा कम इबगा फुलूस। तो अगर आपको एक हज़ार रुपये चाहिए तो आप बोलोगे अना अबगा वाहिद अल्फ, अना इबगा वाहिद अल्फ, मेरे एक मेरे को एक हज़ार रुपये चाहिए, तो बोलेगा तैब। तो इस तरह से आप पैसे अपने कफील से मांग सकते हैं, ठीक है। तैब मतलब होता है ठीक है। अगर आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो आप अपने कफील से क्या बोल सकते हैं? बाबा मुश्किल आना, मुश्किल मतलब मेरे को दिक्कत है। तो आपका कफील क्या बोलेगा? ऐश मुश्किला, ऐश मतलब क्या, मुश्किला मतलब दिक्कत, यानी क्या मुश्किल है, क्या दिक्कत है। तो आप उसको बोलोगे बाबा अना तबान, बाबा अना तबान, ठीक है, मेरा तबीयत ख़राब है। तो बोले गए, वो फिर बोलेगा आपको एश मुश्किल आइंता, यानी क्या दिक्कत हो रही है तेरे को। तो आप बोलोगे बाबा अना हरारा। हरारा मतलब होता है बुखार। अगर आप बुखार भी बोलोगे तो भी वो लोग समझ जाते हैं। तो वो बोलेगा इंता आपका दवा, तो आप बोलेगे अगर आपको दवा चाहिए तो आप बोलोगे आई वाना इबका दवा, ठीक है। अगर उसके पास दवा रहेगा तो वो दवा देगा आपको, ठीक है। अगर आपको हॉस्पिटल में जाना है तो आप किस तरह से बात करोगे, बाबा अनारो मुस्तस्फा, लाजिम अनारो मुस्तस्फा, यानी मेरे को हॉस्पिटल ज़रूरी जाना है, यानी हॉस्पिटल मेरे को ज़रूरी जाना है, अनारो मुस्तस्फा लाजिम, ठीक है। इस तरह से आप लाजिम लगाओगे तो ज़रूरी हो जाता है, अना रो मुस्तस्फा लाजिम। तो बोलेगा तैब इंता मालूम मुस्तस्फा मेन, यानी मुस्तस्फा किधर है तुमको मालूम है। तो अगर आपको मालूम रहेगा हॉस्पिटल किधर है तो आप बोल सकते हो अयुआ अना मालूम मुस्तस्फा। तो वो बोलेगा तैफ इंता रो, यानी तुम जाओ। अगर आपको नहीं मालूम है तो आप क्या बोलोगे, अना माफ़ी मालूम इंता ताल सवा सवा, अना माफ़ी मालूम इंता ताल सवा सवा, ठीक है, यानी तुम मेरे साथ में चलो, मेरे को नहीं पता है। इस तरह से आप बात करके जा सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको वर्ड बताऊंगा, ठीक है। दवा, दवा को बोलते हैं दवा, अरबी में भी दवा बोलते हैं और हिंदी में भी दवा बोलते हैं, ठीक है। सईद अलिया, सईद अलिया होता है मेडिकल, सईद अलिया अरबी में होता है और हिंदी में होता है मेडिकल, ठीक है। अगर आपको मेडिकल जाना है तो किस तरह से बात करेंगे, आप बोलेंगे बाबा सईद अलिया रो, बाबा अना रो सईद अलिया, ठीक है। इस तरह से बोलेंगे मैं मेडिकल जा रहा, अना रो सईद अलिया अना आपका दवा, यानी मैं सईद अलिया, मैं मेडिकल जा रहा हूँ, मुझे दवा चाहिए, मैं मेडिकल जा रहा हूँ, मुझे दवा चाहिए। अब वहाँ पे जाओगे, अगर मान लो मेडिकल बंद है तो किस तरह से बात करोगे, सक्कर सईद अलिया, सक्कर फी सईद अलिया, मतलब दुकान बंद है, मेडिकल बंद है, सक्कर फी सईद अलिया, ठीक है, यानी मेडिकल बंद है। अगर आप रास्ते में हैं तो किस तरह से बात करेंगे, अना मौजूद तरीक, मैं रास्ते में हूँ, ठीक है। वद्दी, वद्दी मतलब होता है वहाँ, ठीक है, हम बोलते हैं ना वहाँ, तो वहाँ को वद्दी बोला जाता है, ठीक है। नफ़र, नफ़र मतलब होता है आदमी, ठीक है। रज्जाल, रज्जाल मतलब होता है आदमी, नफ़र मतलब आदमी, रज्जाल मतलब आदमी, ठीक है।
सैबा, सैबा मतलब होता है बुढ़ा, ठीक। उमर, उमर मतलब होता है एज, एज होता है ना, उमर, उमर मतलब एज। वाहिद सना, एक साल, वाहिद सना को एक साल कहते हैं। सना मतलब साल। वाहिद शहर मतलब एक महीना, शहर मतलब महीना। बस आज का video यहीं पे हम समाप्त करते हैं। आप लोग इतना वर्ड को और मिला के जो मैंने अरबी बताया हूँ उसे याद करिए, ठीक है, इतना याद करिए। फिर मिलेंगे हम एक नई video में, फिर पार्ट दसवां बनाएंगे अरबी का, उसमें भी मैं आपको मिला के बताऊंगा किस तरह से अरबी मिला के बोला जाता है, ठीक है। तो बस आज का video यहीं पे हम एंड करते हैं, फिर मिलेंगे नए video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।